नमस्कार साथियों, Darvesh Classes के यूट्यूब चैनल से मैं मुकेश सर आप लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको करवाने वाला हूं एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव होता क्या है। इसमें ज़्यादातर बच्चों को समस्याएं घेर लेती है इस चैप्टर में जाके, वो कंफ्यूज हो जाते हैं कि किसका डेरिवेटिव करना है किसका नहीं करना है। तो जो ncert की exercise 6.1 है, बेसिकली इसमें जो चैप्टर रह, टॉपिक रहने वाला है हमारा वो है दोस्तों rate of change of quantities. Rate of change क्या होता है इसके बारे में हम समझेंगे, और दूसरा इसके जो अप्लाई करना है उसके लिए भी आपको बढ़िया बढ़िया ट्रिक बताने वाला हूं दोस्तों। वो ट्रिक आपको हेल्प करेगी क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं हम लोग, ठीक है। तो स्टार्ट करता हूं दोस्तों एक बहुत ही बेसिक एग्जाम्पल को लेके। दोस्तों मान लीजिए मेरे पास एक सर्कल है, ठीक है, मैंने एक सर्कल लिया दोस्तों, ठीक है। सर्कल का कुछ ना कुछ क्या होगा दोस्तों, रेडियस होगा। अच्छा, अब क्या है दोस्तों, एक थोड़ा सा बड़ा सर्कल ले रहा हूं मैं, ठीक है, बड़ा सर्कल ले लिया मैंने। अच्छा, क्या है दोस्तों कि मान लो इसकी रेडियस है आपके पास में 5 सेंटीमीटर, ठीक है, इसकी है मान लो 10 सेंटीमीटर रेडियस। तो आपसे एक सिंपल जनरल क्वेश्चन पूछना चाहता हूं मैं, बताइए कि इसमें से दोनों में से किसका एरिया ज़्यादा होगा। आप कहेंगे सर इसका एरिया ज़्यादा होगा क्योंकि इसकी रेडियस क्या है, ज़्यादा है। तो दोस्तों क्या होता है कि जब हमें कोई चीज़ों को चेंज करते हैं, देखिए इसका एरिया जो है, रेडियस बढ़ाएंगे तो क्या है, एरिया बढ़ेगा। एरिया बढ़ने की जो प्रोसेस है रेडियस के साथ बढ़ रहा है। किसकी वजह से बढ़ रहा है, मान लो इसकी रेडियस थी आर वन, इसकी क्या है आर टू। अगर मैं रेडियस और भी बढ़ा दूं तो दोस्तों इसका एरिया क्या होगा आपका, इंक्रीज होगा। तो अब क्या है कि इसका जो एरिया है ना, एरिया किस पे डिपेंड कर रहा है दोस्तों, रेडियस पे। देखिए जो आप यहाँ पे चीज़ जो समझनी आपने वो सबसे पहले ये है कि जो एरिया है वो डिपेंड करता है दोस्तों किसके ऊपर, रेडियस पे डिपेंड करता है। किस पे, रेडियस पे। एरिया जो है वो किस पे डिपेंड करेगा, रेडियस। अगर रेडियस छोटी है तो एरिया भी क्या होगा, छोटा होगा। अब देखिए क्या होता है कि जैसे ही मैं कोई चीज़ का रेडियस बढ़ाऊंगा, आर को क्या करूंगा मैं, इंक्रीज करूंगा, तो मेरा जो वो एरिया होगा वो भी क्या करेगा दोस्तों, इंक्रीज करेगा, ठीक है। अगर मैं रेडियस को कम करूंगा, आर को क्या करता हूं, डिक्रीज करता हूं, यानी कम करता हूं, तो एरिया भी क्या होगा दोस्तों, डिक्रीज होगा। एरिया भी क्या होगा, डिक्रीज होगा। तो अब समझिए दोस्तों है क्या ये लॉजिक क्या है इसमें कि आपका जो एरिया है ना, एरिया का जो फंक्शन है, एरिया ऑफ सर्कल ही ले लीजिए आप। एरिया ऑफ सर्कल दोस्तों आसान सा होता है, आपको पता ही है इसका फार्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. ये इसका क्या होता है दोस्तों, एरिया होता है। अब एरिया है आपका इंक्रीज या डिक्रीज होगा किसकी वजह से, इस आर की वजह से। किसकी वजह से, आर यानी आर जो इसकी रेडियस है। तो अब हम अगर आर को इंक्रीज करेंगे तो एरिया इंक्रीज होगा, और आ, कम करेंगे यानी डिक्रीज करेंगे रेडियस को तो एरिया भी क्या होगा, डिक्रीज होगा। बहुत ही सिंपल सा फंडा है। अब सुनो क्या होता है कि हमने क्या पढ़ा हुआ है अब तक, जो डेरिवेटिव में पढ़ा वो हमने ये पढ़ा कि हम लोग ये निकालते हैं d y over d x.
निकालते हैं। तो होता यूं है कि जो y भाई साहब है ना, तो वो बढ़ता या घटता किसकी वजह से है, इस x की वजह से। हम आपको एक बात बताते हैं, हम यहाँ पे कैसे बोलते हैं कि y का डेरिवेटिव है, ठीक है, y का डिफरेंशिएशन है, हिंदी में लिख रहा हूँ मैं आप लोगों को समझने के लिए, y का डिफरेंशिएशन है, ठीक है, with respect to x, with respect to x। अब इस चीज़ को अप्लाई करना है दोस्तों हमें कैसे, देखिए y है ना, y का डेरिवेटिव कर रहे हैं हम किसके विद रिस्पेक्ट, x के विद रिस्पेक्ट, यानी जो y भाई साहब है ना वो चेंज होगा किसकी मदद से, x की वजह से, ठीक है। तो y तो आपका डिपेंडेंट वेरिएबल है, क्या है, डिपेंडेंट वेरिएबल है, इसको डिपेंडेंट वेरिएबल बोलते हैं दोस्तों। जो किसी के ऊपर क्या करे, डिपेंड करे ना, वो क्या होता है हमारा डिपेंडेंट वेरिएबल, और x, अ, आपका इंडिपेंडेंट वेरिएबल होता है। ये समझ में आया। अब यहाँ पे लॉजिक क्या है सर, लॉजिक बेटा ये है कि यहाँ पे देखो जो एरिया होगा ना, एरिया, मान लीजिए जो एरिया है इसको मैंने नाम दे दिया एक फंक्शन का, इसका नाम अगर मैंने ए दे दिया, ए को ऐसे लिख दिया a is equals to pi r square. अब जो ये एरिया भाई साहब है ना, ये किसके ऊपर डिपेंड कर रहे हैं, रेडियस के ऊपर। एरिया किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है, रेडियस के ऊपर। अगर रेडियस को इंक्रीज करोगे तो एरिया भी इंक्रीज होगा, रेडियस को घटाओगे तो ये भी घटेगा। तो किस रेट से बढ़ेगा, किस रेट से बढ़ेगा उसको निकालने के लिए हम क्या करते हैं, D A by D R कर देंगे। क्या कर देंगे, D A by D R कर देंगे। तो यानी एरिया में चेंज आ जाएगा, rate of change of area आ जाएगा विद रिस्पेक्ट टू रेडियस, यानी रेडियस के बदलने से एरिया पे क्या फ़र्क पड़ेगा उसको हम कैसे लिखेंगे, D A by D R लिखेंगे। मेरे ख्याल से यहाँ तक आपको ये चीज़ समझ आ गई होगी। अब देखिए दूसरी उससे बड़ी बात क्या है कि जो सिर्फ है ना एरिया है वो इसी के हिसाब से नहीं चेंज होता। अब आप एक बात बताइए कि जो एरिया होता है, मैं आपको छोटी सी चीज़ें बताने वाला हूँ, यहाँ पे इसको नोट कर लीजिएगा, ये ही इस वीडियो की ट्रिक है। तो क्या है आपका कि एरिया जो है, एरिया आपका डिपेंड करेगा रेडियस पे, रेडियस पे डिपेंड करेगा। हर जगह रेडियस तो नहीं होती, रेडियस तो किसके केस में होती है, सर्कल के केस में होती है। अच्छा, अगर मेरे पास क्या हो, यहाँ यहीं पे दोस्तों मैंने क्यूब लिया होता, क्यूब लिया होता तो इसमें एज लेंथ होती, क्या होती, एज लेंथ होती, यानी जो किनारा होता, ठीक है। यही अगर मेरा क्या होता, क्यूबॉइड होता, यही अगर मेरा क्या होता, क्यूबॉइड होता, तो ये तीन फैक्टर्स पे डिपेंड करता दोस्तों, एल पे भी, बी पे भी, किस पे, एच पे भी डिपेंड करता। यही अगर मेरा क्या होता, स्फीयर होता, यही मेरा क्या होता, स्फीयर होता, स्फीयर होता तो इसकी वॉल्यूम या एरिया किस पे डिपेंड करता, रेडियस पे डिपेंड करता दोस्तों। समझ में आई ये चीज़ आपको? ओके।
इसी तरह से सारी शेप के आपको एरिया पता होने चाहिए दोस्तों। यहाँ पे आपके लिए एक गोल्डन एडवाइस लेके आया हूँ मैं। सबसे बड़ी समस्या ये है बच्चों की कि बच्चों को फार्मूले याद नहीं होते। अब फार्मूले याद नहीं है तो वो सम नहीं कर पाएंगे। अब आप कहोगे सर फार्मूले कितने याद करें, तो बेटा एक काम करो, मैंने वीडियो बना के रखी हुई है, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में नीचे दे दिया है, वहाँ से वो जाके वीडियो देखो। CSA, TSA और Volume निकालने के जितने भी फार्मूले ना वो मैंने उसमें करा रखे हैं, और वो करवाई नहीं, बताई नहीं ऐसी दे, वो उसमें ट्रिक लगा के करवाए, मैंने याद करने की ट्रिक बताई आपको, और फनी ट्रिक है बेटा, आपको एंजॉय करोगे उस वीडियो को, आप पक्का वहाँ से उसको देख लो, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है। तो वहाँ से आपको दो तीन चीज़ें पता होनी चाहिए दोस्तों। एक हो गया जैसे CSA क्या और TSA, Volume के सारों के फार्मूले मैंने वहाँ पे लिख दिए हैं, ठीक है। उस वीडियो से आप ज़बरदस्त तरीके से उसको क्या कर पाओगे, याद कर पाओगे, ठीक है। तो ये इसका क्या है, मेन मोटिव ये है बेटा, इस एक्सरसाइज में अगर आपको फार्मूले नहीं पता होंगे ना तो आपको समस्या आएगी ही आएगी। तो कम से कम जाके आप पहले फार्मूले कर लीजिए। अब दूसरी बड़ी बात, अब हमें क्या करना है कि अब हमें एक चीज़ और समझनी है कि आपने सर ऐसा कहा कि एरिया है, एरिया किस पे डिपेंड करता है आपका, रेडियस पे, ठीक है। और रेडियस किस पे डिपेंड करेगी दोस्तों, टाइम पे। किस पे डिपेंड करेगी, टाइम पे। अब सुनते जाइएगा इस बात को, यहीं पे बहुत बड़ा लॉजिक छिपा हुआ है कि एरिया है, एरिया किस पे डिपेंड करता है, रेडियस पे, और रेडियस किस पे डिपेंड करती है, टाइम पे डिपेंड करती है। तो उसको हम करेंगे कैसे, सोल्व कैसे करेंगे इस समस्या को लेके। देखिए अगर ए है, ए मेरा फंक्शन किसका है, रेडियस का, और रेडियस किसका फंक्शन बन जाएगा फिर, टाइम का। देखिए एरिया रेडियस पे डिपेंड करता है तो एरिया फंक्शन है रेडियस का, और रेडियस किसका फंक्शन है, टी का। तो जब भी बात आएगी तो आपसे दो तरह से क्वेश्चन पूछ सकता है वो, क्या कि ए एरिया में चेंज बताओ, या तो विद रिस्पेक्ट टू रेडियस कहेगा, या फिर वो क्या कहेगा, आप क्या करिए यहाँ पे एरिया के विद रिस्पेक्ट, सॉरी रेडियस के विद रिस्पेक्ट नहीं कहेगा तो वो क्या किसके विद रिस्पेक्ट कहेगा आपका, टाइम के विद रिस्पेक्ट कहेगा। उसमें हम डिफरेंशिएशन किसके विद रिस्पेक्ट करेंगे, टी के विद रिस्पेक्ट करने वाले हैं, ठीक है। अब इसमें ज़्यादा हम जितना इंट्रोडक्शन करेंगे ना दोस्तों आप बोर होते जाओगे। मैं चाहता हूं कि हम एक दो क्वेश्चन कर ले। तो सबसे पहला जो एक्सरसाइज का क्वेश्चन है वो अभी हम समझते हैं और हमें क्लियर हो जाएगा भी एक्चुअल में हम करना क्या चाह रहे हैं। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन करते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन आपका स्क्रीन पे आ रहा होगा, उसने लिखा हुआ है कि find the rate of change of area of a circle with respect to its radius. यानी आपने एरिया का निकालना है, कितना चेंज आ रहा है, rate of change of area निकालना है हमें। पहली बात ये समझ में आई स्टेटमेंट से, with respect to its radius, radius की वजह से इसमें कितना चेंज आ रहा है तो वो निकालना है। यानी विद रिस्पेक्ट जिसके भी बोलेगा उसी के विद रिस्पेक्ट हम क्या करने वाले हैं, डेरिवेटिव। व्हेन इसकी रेडियस पहला पार्ट दिया इसका r is equal to three centimetre और बी पार्ट दिया है आपको r is equal to four centimetre. तो कैसे करने वाले हैं, देखिए दोस्तों इसने क्या कहा है कि आप क्या करिए, rate of change, rate of change of area निकालिए, rate of change of area निकालिए, rate of change of area, ठीक है, with respect to with respect to radius. ये मैंने यहाँ पे लिख दिया है आपकी सहूलियत के लिए, ठीक है। तो देखिए ये हमें करना है क्या, rate of change of area निकालना है किसके विद रिस्पेक्ट, रेडियस के विद रिस्पेक्ट। तो दोस्तों देखिए सबसे पहले एरिया ऑफ सर्कल सिंपल सा है, तो वो देखिए एरिया ऑफ सर्कल क्या होता है हमारे पास, ठीक है। एरिया ऑफ सर्कल होता है पाई आर स्क्वायर. तो इसमें सर कोई बड़ी बात नहीं, समझ आया। दूसरा देखिए एरिया को छोटा सा नाम दे दीजिए कोई, जैसे मैंने यहाँ पे क्या दे दिया, ए दे दिया, ए मैंने लिख दिया A is equal to pi r square. अब इससे होगा क्या कि इस एक्सप्रेशन को जो ऊपर लिखी हुई थी इसको आपने क्या कर दिया है, फंक्शन की फॉर्म में लिख दिया। अब जो ए है वो मेरा फंक्शन बन गया है किसका दोस्तों, पाई आर स्क्वायर, ऐसा एक फंक्शन बन के आ गया है। अब आपने सिंपली क्या कर देना है, D A by D R कर दो, डी ए बाई क्या कर दो, डी आर कर दो। ए का किसके विद रिस्पेक्ट डेरिवेटिव कर दो, आर की, आर के विद रिस्पेक्ट डेरिवेटिव करेंगे तो दोस्तों क्या हो जाएगा, पाई तो कांस्टेंट है, एज इट इज रहेगा, आर का कितना आ जाएगा दोस्तों, टू आर आएगा। ओवरऑल जो निकल के आएगा वो निकल के आ जाएगा आपका टू पाई आर, इसका क्या निकल के आया, डेरिवेटिव निकल के आया। क्लियर हुआ। अब इसने फर्स्ट पार्ट में हमसे क्या पूछा है, ठीक है, फर्स्ट पार्ट में इसने पूछा हमसे when r is equal to three centimetre, जब आर आपकी कितनी हो, तीन सेंटीमीटर हो, तब क्या चेंज आएगा। अब देखिए ऐसी सिचुएशन में आप करिए when r is equal to three centimetre, तो आप ये करिए बेटा जी, इसमें ए जो भी आर है वहां पे आप क्या कर दीजिए, थ्री रख दीजिए, आर की जगह क्या रख दीजिए, थ्री रख दीजिए, तो कितना आएगा, टू इंटू पाई, पाई का वैल्यू दोस्तों ट्वेंटी टू बाई सेवन ले लीजिए आप, इंटू आर, आर कितना है मेरा थ्री। क्लियर हो गया ये आपका। आप इसको अब आगे जाके क्या कर दीजिए, मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपका क्या आ जाएगा, सॉल्यूशन आ जाएगा। देखिए इसको कर देते हैं हम लोग मल्टीप्लाई, ठीक है। अच्छा इसका आंसर जो है ना पाई में भी दिया हुआ मिल सकता है आपको, कितना दिया हुआ मिल सकता है पाई में, तो ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पे आप पाई, पाई का वैल्यू रखो, ठीक है। तो आप इसको आ, पाई में रखेंगे तो क्या आ जाएगा दोस्तों, थ्री इंटू टू कितना आ जाएगा, सिक्स इंटू क्या आ जाएगा, पाई, ठीक है। अब यहाँ क्या है, यहाँ पे आपको दोस्तों क्या करना पड़ेगा, इसकी यूनिट लिखनी पड़ेगी। ज़्यादातर बच्चे यही गलती करते हैं, आधा नंबर तो वो यूनिट का गलत कर देते हैं। एक नंबर का क्वेश्चन चाहे जैसा मर्जी बोर्ड हो वो पूछता ही पूछता है यहाँ से। तो सिक्स पाई, अब देखिए सिक्स पाई तो आ गया आपके पास में, मैग्नीट्यूड आ गया, कितना है एरिया, एरिया किस में होगा, सेंटीमीटर स्क्वायर में होगा, क्योंकि इसने क्या दिया है हमें, सेंटीमीटर दिया है, तो इसका एरिया होगा दोस्तों सेंटीमीटर स्क्वायर बाय में पर, पर लगाते हैं जिसमें रेडियस है, रेडियस किस में होती है दोस्तों, सेंटीमीटर में, तो सिक्स पाई सेंटीमीटर स्क्वायर पर सेंटीमीटर इसका क्या आ गया है, आंसर आ गया है। मेरी उम्मीद से ये आपको समझ में आया होगा दोस्तों। सिमिलरली यहाँ पे एक गलती और कर सकते हो आप, देखिए क्या है, ज़्यादातर बच्चे क्या कहते हैं कि सब जब r बराबर थ्री दे रखा है तो बच्चे ये करेंगे, इसमें r की जगह यहीं पे रख देंगे। देखिए आप जो आ, आ, करने वाले थे मिस्टेक, मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ कि रोंग जो करने वाले थे, गलत करते तो वो कैसे करते, आप ए की जगह क्या कर देते, आर की वैल्यू रख देते, पहले कितना आ जाता, थ्री का स्क्वायर करते नाइन आता, तो एक इसके बराबर आ जाता नाइन पाई के। अब आप इसका डेरिवेटिव करते दोस्तों, क्या है, आर है नहीं, तो इसका D A by D R कितना आता आपका, जीरो आता। और आप कहते सर हमें समझ नहीं आ रहा है। तो पहले तो समझिए कि ये जो लिमिट रखनी होती है दोस्तों, यानी आर की जो वैल्यू रखनी है वो आप कब रखेंगे, जब आप उसका डेरिवेटिव कर देंगे उसके बाद रखनी है, ये वैल्यू पहले नहीं रखनी है। क्लियर हो गया, समझ आया। अच्छा, यहाँ पे एक कंफ्यूजन आप ये भी रख सकते हैं अपने माइंड में कि सर इसमें आपने आर के विद रिस्पेक्ट डेरिवेटिव किया है, बहुत सारे समूह में हमसे क्या कहा जाता है कि इसका डेरिवेटिव जो है ना टी के विद रिस्पेक्ट किया हुआ मिलता है। तो ऐसा क्वेश्चन भी मैं आपको करवाने वाला हूं कि जिसमें आपका टी के विद रिस्पेक्ट डेरिवेटिव किया हो तो वो आपको समझ आ जाएगा। दूसरा, इसमें आर की जगह फोर रखना है तो दोस्तों आपका सिंपली यहाँ पे थ्री की जगह क्या रखोगे, फोर रखोगे, तो बी पार्ट का आंसर आ जाएगा eight pi centimetre square per centimetre. तो उम्मीद है दोस्तों ये आपको समझ आ गया होगा। अब देखिए आगे सेकंड क्वेश्चन देखिए दोस्तों, आपको क्या नजर आ रहा, आपकी स्क्रीन पे नजर आ रहा होगा आपको, the volume of a cube is increasing at a rate of eight centimetre cube per second, how fast the surface area increasing when the length of edge is 12 centimetre. यही कंफ्यूजन का घर है। यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें इसने डाल दी है। आपको क्या कहा इसने, जो इसका Volume है क्यूब का वो इंक्रीज हो रहा है। किस क्या चीज़ इंक्रीज हो रहा है, Volume इंक्रीज हो रहा है। Volume इंक्रीज होने का आपको क्या दे रखा है, रेट दे रखा है, और पूछ उसने किसका लिया, सरफेस एरिया का। यहाँ एक और बड़ा पॉइंट क्या है कि जब भी आपसे सरफेस एरिया पूछे तो इसका मतलब यह है, या तो वो बोलेगा कर्व्ड सरफेस एरिया या CSA बोलेगा या एरिया ऑफ वॉल्स बोलेगा, तो, तो आप CSA वाला फार्मूला लगाएंगे। अगर डायरेक्टली उसने सरफेस एरिया बोला है तो वहां पे आप TSA लगाने वाले हैं। बात क्लियर हुई। अब देखिए इसकी बात सुनिए, इसने कहा था Volume ऑफ क्यूब है वो किन किस हिसाब से इंक्रीज हो रही है। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन इसमें सीधा ही चलते हैं हम लोग। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन कौन चेंज हो रहा है भाई, Volume चेंज हो रहा है, डी वी लिख दीजिए उसको, किस हिसाब से, एट सेंटीमीटर क्यूब, क्योंकि Volume की यूनिट कितनी होती है दोस्तों आपके पास में क्यूब है, तो एट सेंटीमीटर क्यूब पर सेकंड दिया हुआ है। अब देखिए यहाँ पे पर सेकंड दिया है, यानी यहाँ बाई में एस लिखा है, यानी इसका जो डेरिवेटिव हुआ है वो किसके विद रिस्पेक्ट हुआ है दोस्तों, टी के, ना कि कोई मतलब जैसे पिछला क्वेश्चन देखते तो रेडियस था हमारा। अब यहाँ पे एज किसका जिक्र चल रहा है हमारे पास, क्यूब का। तो आप क्या करिए, आप लिख लीजिए दोस्तों यहाँ पे जिस चीज़ का भी आपको डेरिवेटिव दिया है उसका फार्मूला लिख लीजिए। जैसे Volume ऑफ क्यूब कहा है इसने, Volume ऑफ क्यूब। तो Volume ऑफ क्यूब का फार्मूला क्या होता है दोस्तों, आपको याद होगा, ठीक है, ए क्यूब होता है। क्या होता है आपके पास में, ए क्यूब होता है। और ए क्या है आपकी, एज लेंथ है, ए इज एज लेंथ, ठीक है। आप चाहो तो इसको एक्स भी ले सकते हो दोस्तों, ठीक है, क्लियर है ना ये चीज़। तो ए, ए क्या है आपके पास में, एज लेंथ है, ठीक है। तो चलिए Volume का जो है उसको छोटा नाम करते हैं, उसका फंक्शन बना दिया किसका, वी का। वी का फार्मूला क्या होता है दोस्तों आपके पास में, ए क्यूब। अब क्या करिए आप फटाफट से इसका विद रिस्पेक्ट टू डेरिवेटिव कर दीजिए आप टी के, किसके विद रिस्पेक्ट कर दीजिए, टी के। सर टी के विद रिस्पेक्ट क्यों किया आपने, ए के विद रिस्पेक्ट नहीं किया? वो इसलिए नहीं किया बच्चे क्योंकि यहाँ पे आपको क्या दे रखा है विद रिस्पेक्ट टू टी, तो हम भी किसके विद रिस्पेक्ट करेंगे, टी के। तो चलिए कर दें, इसका डेरिवेटिव कर दीजिए ए क्यूब का। ए क्यूब का डेरिवेटिव करेंगे दोस्तों, पावर आगे आ जाएगी, थ्री ए स्क्वेयर आ जाएगा। अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे बच्चों का कन्फ्यूजन शुरू होता है। यहाँ पे टीचर एक मिनट लगेगा और यहाँ पे लिख देगा D A by D T. ऐसा क्यों हुआ सर, ये D A by D T क्यों लिखा आपने, ठीक है, जबकि आपने पीछे वाले क्वेश्चन में नहीं लिखा था। अब देखिए दोस्तों, किसके विद रिस्पेक्ट डेरिवेटिव हुआ है, टी के। तो Volume जो है, Volume है वो किस पे डिपेंड करेगी, एज लेंथ पे। और एज लेंथ किसके हिसाब से चेंज होती है, टाइम के विद रिस्पेक्ट क्या होती रहती है, चेंज होती रहती है। अब अच्छा, टाइम के विद रिस्पेक्ट ये चेंज होएगी, तो अब हमने क्या करना है, ए का भी डेरिवेटिव, चेन रूल लगाते हैं दोस्तों। यहाँ हम कौन सा रूल लगाते हैं ऐसी सिचुएशन में, चेन रूल लगाते हैं, ठीक है। चेन रूल क्या कहता है कि अगर आपको निकालना है दोस्तों D V by D T, तो वो किसके बराबर आएगा कि ए का, सॉरी पहले किसका डेरिवेटिव करेंगे, वी का करेंगे, किसके विद रिस्पेक्ट करेंगे, ए वी जो है वो डायरेक्टली किसका फंक्शन है, ए का, तो डी वी बाई क्या कर दीजिए, डी ए कर दीजिए। और फिर ए किसका फंक्शन है भला, टी का है, तो उसका लगा दीजिए डी ए बाई में डी टी। क्लियर हुआ इतना? ये सेम ये फंडा यहाँ पे मैं यूज करने वाला हूँ। तो चलिए इसको करते हैं हम आगे, आएगा कैसे हमारा। अब हम क्या करते हैं, D V by D T तो सर हमें दे रखा था, क्यों निकाला? वो इसलिए निकाला क्योंकि ताकि मैं D A by D T की क्या कर सकूं, यहाँ से वैल्यू निकाल सकूं, और नीचे अभी मैं यूज करूंगा इस वैल्यू को तो आपको पता भी लगेगा, ठीक है। तो इसकी वो जो चेंज Volume का D V by D T दे रखा है वो कितना दे रखा है आपको, eight. Eight is equal to दोस्तों किसके बराबर आएगा, three A square into D A by में डी टी। अब क्या करिए, D A by D T यहाँ पे पड़ा रहने दीजिए। D A by D T की जब हम वैल्यू निकालेंगे डी ए बाई में डी टी, तो यहाँ पे एट है, एट बाई में कितना आ जाएगा दोस्तों आपका three A square. Three A square इधर मल्टीप्लाई में था, इधर आके क्या हो गया, डिवाइड में हो गया। इसको चाहो तो आप कोई भी एक इक्वेशन का नाम दे दो, जैसे मैंने यहाँ पे क्या दे दिया, इसे ए दे दिया है। अब हमसे पूछा क्या है, How fast the surface area is increasing, यानी अब हमें सरफेस एरिया किस रेट से बढ़ रहा है उसका वैल्यू हमें बताना है। तो कैसे निकालेंगे, देखिए यहाँ पे आप लिख दीजिए सरफेस एरिया। सरफेस एरिया यानी TSA होता है दोस्तों। अगर आपने वो वीडियो देख लिया है तो ज़रूर आपको ये याद हो गया होगा। Surface area, surface area of T sorry इसका हमारा जो क्यूब है उसका देखिए सरफेस एरिया ऑफ होता है दोस्तों आपके पास में सिक्स ए स्क्वायर। क्लियर है? सरफेस एरिया क्या होता है हमारे पास सिक्स ए स्क्वायर। यहाँ पे अब क्या करना है, एरिया को थोड़ा सा छोटा नाम दे दीजिए। जैसे एरिया को मैंने किसका नाम दे दिया, ए का, तो ये किसके बराबर है, सिक्स ए स्क्वायर। अब हमसे भला उसने पूछा क्या है कि how fast surface area is increasing और डिक्रीजिंग, यानी वो हमसे पूछना चाहता है D A by D T. क्या पूछना चाहता है, D A by D T. अब बड़ी बात सर, अब आपको ये कैसे पता चल चला सर कि आपने इसका डेरिवेटिव किसके विद रिस्पेक्ट करना है, टी के। वो इसलिए बच्चे क्योंकि जब भी हमें वो कहेगा नहीं कि एज लेंथ के विद रिस्पेक्ट डेरिवेटिव करो या एज लेंथ के विद रिस्पेक्ट इसका चेंज बताओ, तो हम वहाँ पे हमेशा ही किसका करेंगे, टी के विद रिस्पेक्ट करेंगे। जब भी वो नहीं बोलेगा कि इस रेडियस के हिसाब से चेंज हो रहा है, एज लेंथ के हिसाब से हो रहा है, कोई भी लेंथ है उसके हिसाब से चेंज हो रहा है, तो आप हमेशा ही किसके विद रिस्पेक्ट डेरिवेटिव करेंगे, उसका टी के विद रिस्पेक्ट उसका क्या करेंगे, डेरिवेटिव करेंगे। अब चलिए इसको देखिए समझिए है क्या। अब आपके पास में ए का तो फार्मूला आ गया है दोस्तों, डी ए, ए कितना है, सरफेस एरिया होता है आपका सिक्स ए स्क्वायर। अब आप इसका क्या कर दीजिए, D A by D T कर दीजिए। डी ए बाई क्या करिए, डी टी। एरिया का करेंगे तो क्या आ जाएगा दोस्तों, सिक्स तो कांस्टेंट है, पावर टू आगे आएगी, सिक्स इंटू टू कितना हो जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा। ए का स्क्वायर था उसकी बजाय क्या आ जाएगा दोस्तों, सिर्फ ए की पावर वन बचेगी, इंटू ए का डेरिवेटिव करोगे आपका कितना आ जाएगा, D A by D T. Clear. अब जो वैल्यू दोस्तों मैंने शुरुआत में निकाली थी, जिसको इक्वेशन नंबर मैंने क्या दिया था, वन कहा था, तो उसको भी यहाँ पे क्या कर दीजिए आप, पुट कर दीजिए। उसको अब यहाँ पे क्या कर दीजिए, पुट कर दीजिए, ठीक है। पुट वैल्यू फ्रॉम वन, ठीक है, वैल्यू फ्रॉम वन, जिसको मैंने इक्वेशन नंबर वन दिया था उसको पुट कर दीजिए। तो D A by D T निकालिए, D A by D T कितना निकलेगा, ट्वेल्व इंटू ए, ये तो है ही है। D A by D T का वैल्यू जो मैंने लिया था क्या है आपके पास में, eight by three A square, कितना है, एट बाई में थ्री ए स्केयर है, ठीक है। अब यहाँ पे जो भी कटता पिटता हो उसको काट दीजिए, थ्री से काटेंगे ट्वेल्व को फोर आ जाएगा, यहाँ पे ए है और यहाँ पे ए स्केयर है, एक पावर को काट देगा, ये हो जाएगा दोस्तों आपके पास में eight into four thirty two by A.
ठीक है, ये इसका क्या आ गया है, एरिया का चेंज आ गया है विद रिस्पेक्ट टू टाइम आ गया है। टाइम बोला नहीं था, फिर भी हमें पता है कि जब भी वो नहीं बोलेगा तो किसके विद रिस्पेक्ट करना है, ए टी के विद रिस्पेक्ट करना है। तो अब इसका फाइनल आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों, इसने कहा व्हेन एज लेंथ, इसने क्या कहा, एज लेंथ जब कितनी है आपके पास में 12 सेंटीमीटर है, एज लेंथ कितनी है 12 सेंटीमीटर है। तो यानी ए का वैल्यू अब यहाँ पे कितना पुट करना है दोस्तों आपने 12, तो इसमें पुट कर दीजिए when A is equals to 12, तो इसका वैल्यू कितना आ जाएगा आपके पास में, D A by D T निकालिए कितना आएगा आपके पास में, तो वो निकल के आएगा दोस्तों thirty two by twelve. Okay, thirty two by twelve, इसको काट दीजिए, 4 से कट रहा है, फोर थ्री जा ट्वेल्व, फोर एट जा थर्टी टू, तो ये आ गया दोस्तों आपका एट बाई थ्री। कितना निकल के आया, एट बाई थ्री। अब बड़ी बात है कि आप फिर से यहाँ यूनिट बोलोगे, यूनिट नहीं बोलना है, यूनिट कितना है, एरिया। एरिया किस में निकलेगा दोस्तों, अगर सारी यूनिट सेंटीमीटर में दे रखी है तो सेंटीमीटर स्क्वायर आएगा, ठीक है। बाय में देखिए यहाँ पे किसके विद रिस्पेक्ट डेरिवेटिव किया है, टाइम के, तो यहाँ पे यूनिट क्या आ जाएगा, eight centimetre, eight by three centimetre square per second. ये था दोस्तों सिंपल सा क्वेश्चन। अगर लॉजिकली हम चलेंगे तो इसमें मार नहीं खाएंगे। देखिए रट्टाफिकेशन या उससे तो हम डूब जाएंगे दोस्तों, तो ध्यान रखिएगा वहाँ हमने रट्टाफिकेशन या ऐसा कुछ भी काम नहीं करना है, इसको समझ के करना है। एक बार फिर से बड़ा बड़ा लॉजिक बता देता हूँ कि Volume है वो किसका फंक्शन है, ए का है, यानी एज लेंथ का था, और एज लेंथ किसका होता है, टाइम का होता है। तो ऐसे जो सारी चीज़ें हैं, जो कौन किस किस का फंक्शन होता है वो देख लीजिए। आपको यहाँ पे सो, शॉर्ट में बता देता हूँ। अगर मेरे पास दोस्तों क्या होता है, सर्कल होता है, ठीक है, सर्कल होता है, तो सर्कल का एरिया हो सकता है, एरिया किस पे डिपेंड करेगा, रेडियस पे, और रेडियस किस पे डिपेंड करेगी, टाइम पे। यही अगर दोस्तों मेरे पास क्या हो, सफियर हो, क्या हो मेरे पास, सफियर हो, तो एरिया हो सकता है, एरिया किस पे डिपेंड करेगा, रेडियस पे, और रेडियस किस पे डिपेंड करेगी, टी पे। स्फीयर में Volume भी हो सकता है दोस्तों, तो उसका Volume किस पे डिपेंड करेगा, रेडियस पे, और रेडियस डिपेंड करेगी टी पे, ठीक है। अब क्या है, दो तीन चीज़ें और है, जैसे अगर मेरे पास यही क्या हो, सिलेंडर हो, अगर मेरे पास क्या हो, सिलेंडर हो, तो इसका जो Volume है या जो एरिया है, ठीक है, वो किस पे डिपेंड करेगा, आ, आपको पता है। देखिए अब जो Volume है सिलेंडर है, सिलेंडर में दो चीज़ें होती हैं, आपने देखा होगा कि एक तो रेडियस होता है और एक इसका क्या होता है, हाइट होता है। एक हाइट होता है और एक क्या होता है, रेडियस होता है। तो Volume है वो रेडियस पे भी डिपेंड कर सकती है, अगर रेडियस पे डिपेंड करेगी तो रेडियस किस पे डिपेंड करेगी, फिर टी पे। या जो Volume है वो किस पे डिपेंड कर सकती है, हाइट पे। हाइट पे डिपेंड करेगी तो दोस्तों हाइट किस पे डिपेंड करेगी, आगे टी पे डिपेंड करेगी। उम्मीद है ये समझ आ गया, ठीक है। तो यहाँ से मेरे हिसाब से आपको कोई दिक्कत नहीं आई होगी। जितने भी क्वेश्चन बाकी आएंगे वो आपको साथ के साथ बता दूंगा कि कौन सी चीज़ किसके ऊपर डिपेंड कर रही है और किस तरह से हम उसका डेरिवेटिव करेंगे। चलिए अब नेक्स्ट हम देखते हैं। तो इसने कहा है, जो थर्ड क्वेश्चन है आपको स्क्रीन पे भी नजर आ रहा होगा कि radius of the circle is increasing uniformly at a rate of 3 centimetre per second.
Find the rate at which the area of the circle in is increasing when the radius is 10 centimetre. ठीक है, तो इसने क्या कहा है आपसे कि रेडियस है वो सर्कल की क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है। कैसे? 3 सेंटीमीटर पर सेकंड के हिसाब से। Find the area at which area of the circle is increasing, किस हिसाब से उसका एरिया इंक्रीज हो रहा है वो बताना है जब उसकी रेडियस कितनी हो, 10 सेंटीमीटर। अब देखिए क्वेश्चन में क्या दे रखा है दोस्तों आपको, अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन ही चल रहे हैं हम, हमारा क्वेश्चन नंबर ये 3 है। तो चलिए according to A T Q, यानी दोस्तों according to the question, question में हमें क्या कहा है, इसने कहा है दोस्तों कि जो रेडियस है ना चेंज हो रही है। कौन चेंज हो रही है? रेडियस। तो यानी डी आर दे रखा है आपको, कितना दे रखा है दोस्तों, 3 सेंटीमीटर पर सेकेंड। ठीक है, कितना दे रखा है आपको, 3 सेंटीमीटर पर सेकंड के हिसाब से दे रखा है। अब इसका डेरिवेटिव सर किसके विद रिस्पेक्ट देना है, तो बेटा यूनिट देखो कितना है आपका, सेकंड है, तो डी आर बाई क्या कर दीजिए यहाँ पे डी टी कर दीजिए, कोई समस्या नहीं आएगी। अब वो हमसे पूछना क्या चाह रहा है, जो भी चीज़ वो पूछेगा वो हम हमारे दिमाग में सोच लेंगे या रफ कॉर्नर में लिख भी लेंगे। यानी वो पूछ रहा है इसका एरिया किस हिसाब से चेंज हो रहा है, यानी वो आपसे पूछना चाहता है D A by D T क्या निकल के आएगा। तो सबसे पहले एरिया ऑफ सर्कल का फार्मूला लिख लीजिए आप, एरिया ऑफ सर्कल, ठीक है, एरिया ऑफ सर्कल कितना होता है दोस्तों आपके पास में, पाई आर स्क्वायर। एरिया को छोटा नाम दे दिया दोस्तों, A is equals to pi R square. बोलिए कोई समस्या है तो यहाँ तक नहीं है। अब आगे बढ़िए, एरिया का चेंज पूछा है उसने, यानी हमसे पूछा है उसने D A by D T. अब सर यहाँ पे इसका आप रेडियस के विद रिस्पेक्ट डेरिवेटिव नहीं करने वाले हैं, क्यों? क्योंकि बेटा जब इसने कहा नहीं है अभी रेडियस के विद रिस्पेक्ट डेरिवेटिव करना है, तब तक आप रेडियस के विद रिस्पेक्ट डेरिवेटिव नहीं करेंगे। यहाँ क्या करेंगे आप, D A by D T करेंगे। क्या करेंगे यहाँ पे आप, D A by D T, यानी एरिया का डेरिवेटिव करेंगे टी के विद रिस्पेक्ट। कितना आएगा दोस्तों, 2 आगे आ जाएगा तो 2 पाई आर आएगा, और आर का डेरिवेटिव दोस्तों फिर क्या आएगा आपका, आर का डेरिवेटिव आएगा D R by D T, क्योंकि जो फंक्शन है एरिया है, जो मैंने पीछे भी बताया था आपको, एरिया है वो किस पे डिपेंड करेगा, रेडियस पे, और रेडियस किस पे डिपेंड करेगी, टाइम पे। तो आप ए एरिया जो है वो रेडियस पे डिपेंड करता है, और रेडियस किस पे डिपेंड करती है, टी पे। तो ए का डेरिवेटिव होगा आर के विद रिस्पेक्ट पहले, फिर आर का किसके साथ कर देंगे हम, टी के विद रिस्पेक्ट। चलिए तो अब यहाँ पे इसकी D R by D T आपको दे रखा है दोस्तों, शुरुआत में क्वेश्चन में हमने लिख दिया था, उसको 1 रख दीजिए, ठीक है, फ्रॉम 1 लिख लीजिए। यहाँ पे थोड़ा सा अंग्रेजी में आपको लिखना पसंद है तो फ्रॉम 1, ठीक है। तो D A by D T कितना निकल के आ गया दोस्तों आपके पास में, तो ये निकल के आएगा टू पाई आर इंटू, इसका वैल्यू कितना है आपके पास में 3 है, इसका वैल्यू कितना है 3, तो इसका कितना आ जाएगा आपके पास में 6 पाई आर, कितना आ जाएगा आपके पास में 6 पाई आर आ जाएगा। अब क्या होता है कि अभी तक इसका आंसर नहीं निकला है, उसकी वजह ये है कि इसने रेडियस नहीं बताई कब तक करना है। तो इसने रेडियस जो क्वेश्चन में दी है, when the radius is 10 centimetre जब रेडियस टेन सेंटीमीटर है तो इसने कहा है when r is equals to ten centimetre, radius कितनी हो आपके पास में टेन सेंटीमीटर, तो D A by D T का वैल्यू कितना आएगा दोस्तों, D A by D T का। तो यहाँ पे आर की जगह आप क्या रख दीजिए, टेन रख दीजिए, यानी सिक्स पाई इंटू क्या कर दीजिए टेन, तो ये आपका हो जाएगा सिक्सटी पाई, ठीक है। क्योंकि ये एरिया है तो एरिया का यूनिट क्या होगा दोस्तों, सेंटीमीटर स्क्वायर होगा, बाई में टी है, डी टी लिखा है, डी टी यानी with respect to T, T यानी टाइम का यूनिट क्या होता है दोस्तों, सेकंड होता है। तो ए टाइम के विद रिस्पेक्ट डेरिवेटिव करेंगे तो इसका कितना आ जाएगा, sixty pi centimetre square per second, इसका क्या आ गया है आपके पास में, आंसर आ गया है। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए आपके पास में क्या आ रहा है, an edge of a variable cube is increasing. ये कहता कोई एक क्यूब है जिसका एज क्या कर रहा है, इंक्रीज कर रहा है at a rate of three centimetre per second, ठीक है। How fast the volume of the cube is increasing, volume किस रेट से इंक्रीज हो रही है ये बताइए। और दूसरा when the radius sorry when the edge length is ten centimetre long, जब एज लेंथ कितनी कर दें हम, टेन सेंटीमीटर कर दें, तब इसका एरिया कितना होगा, वो आपने चेंज किस रेट से हो रहा होगा वो हमें बताना है। तो चलिए अब इसको स्टार्ट करते हैं दोस्तों। देखिए इसने क्या दिया है हमें कि variable question number four, question number four देखिए, अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन, ठीक है, इसने कहा है एज लेंथ। तो दोस्तों पहले तो लेट कर लीजिए एज लेंथ यहाँ, ठीक है, edge length of cube, edge length of क्या ले लीजिए, क्यूब ले लीजिए। कितना लिया आपने, ए ले लिया, ठीक है। अब दिया क्या है आपको क्वेश्चन में, आपको ये कहा है कि जो एज लेंथ है वो किस हिसाब से चेंज हो रही है दोस्तों, आपको उसका वैल्यू आपको दिया हुआ है, वो दे रखा है आपको थ्री सेंटीमीटर पर सेकेंड। क्या दिया है उसने, थ्री सेंटीमीटर पर सेकेंड के हिसाब से उसने कहा है कि चेंज हो रहा है, तो वो उसने दे दिया है थ्री सेंटीमीटर पर सेकेंड। अब ये पूछ रहा है how fast the volume is increasing. अब हमसे पूछ क्या रहा है कि Volume किस हिसाब से चेंज हो रही है, तो Volume तो यानी डी वी बाई क्या निकालना है आपने, डी टी निकालना है। तो चलिए इसको फटाफट से निकाल दीजिए। क्यूब आपको पता ही है दोस्तों क्या होता है, जैसे डिब्बा होता है जिसमें सारी लेंथ ब्रेथ हाइट सब कुछ इक्वल हो तो वो क्यूब होता है, तो उसी को एज लेंथ कहते हैं। जितनी उसकी लंबाई होगी कोई भी एक किनारे की वो एज लेंथ होती है। अब हमें Volume ऑफ द क्यूब पता होना चाहिए दोस्तों क्या होती है, volume of cube. Volume of cube कितनी होती है दोस्तों आपके पास में, ए क्यूब होती है, ठीक है। तो Volume ऑफ क्यूब कितनी है, ए क्यूब है, तो हम इसका वी नाम कर देंगे, छोटा नाम कर देंगे, वी लिख दिया मैंने, जैसे v is equals to क्या लिख दिया आपने, ए क्यूब। अब क्या करिए, V का किसके विद रिस्पेक्ट डेरिवेटिव करेंगे, t। कहाँ से पता चला, क्वेश्चन की शुरुआत में ही हमने सोच लिया था, आप चाहो तो इसको रफ में लिख भी लेना चाहिए, ठीक है। D V by D T कर दिया, इसका करिए कितना आएगा, तो इसका आएगा थ्री ए स्क्वेयर। अब ज़्यादातर बच्चे गलती यहाँ क्या करेंगे, वो कहेंगे सर ए तो कांस्टेंट है, ए क्या है, कांस्टेंट है, कांस्टेंट का डेरिवेटिव क्या हो गया, टी हो गया। लेकिन बच्चे देखिए कि कोई भी जो क्यूब है, क्यूब की Volume किस पे डिपेंड करेगी, एज लेंथ पे, और एज लेंथ किस पे डिपेंड करेगा, टी पे। यानी हमें जो v है वो किसका फंक्शन है, a का है, a वेरिएबल है अब यहाँ पे, ना कि कोई एक कांस्टेंट है। तो यहाँ पे इसका जैसे ही हम डेरिवेटिव निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, three A square into D A by में D T, D A by में डी टी। चलिए निकाल दिया। अब इसकी Volume क्या है, देखिए क्या निकल के आएगी, ओवरऑल वैल्यू आपकी जो निकल के आने वाली है यहाँ से, वो निकलेगी दोस्तों three A square into D A. D A कितना है आपका दोस्तों थ्री, तो यहाँ पे हमने क्या रख दिया थ्री, ये कितना निकल के आ जाएगा three into three nine A square, three into three nine A square. अब सर ए की वैल्यू वो आपको क्वेश्चन में हमेशा ही देगा दोस्तों, बताएगा कि कब बताना है। अब तो इसने हमें क्वेश्चन में वैल्यू दी है कि जब ये कितना लंबा हो, एज लेंथ कितनी हो आपके पास टेन सेंटीमीटर, तो आप लिख लीजिए when A is equal to कितना हो आपके पास में टेन हो, तो D V by D T, D V by D T कितना निकलेगा आपके पास, नाइन ए स्केयर है तो नाइन इंटू टेन का क्या आएगा, स्केयर आएगा, ठीक है। टेन का स्केयर कितना होता है, हंड्रेड होता है, नाइन इंटू हंड्रेड आ गया तो कितना हो जाएगा दोस्तों नौ सौ, नाइन हंड्रेड, ठीक है। ए Volume है, क्या है यहाँ पे Volume है, यूनिट सारी किस में दे रखी है दोस्तों, सेंटीमीटर में, तो ये भी किस में आएगा, सेंटीमीटर में। Volume होती है सेंटीमीटर क्यूब, तो आप लगाएंगे सेंटीमीटर क्यूब डिवाइडेड बाय किसके विद रिस्पेक्ट कर रहे थे हम डेरिवेटिव टी के, तो कितना आ जाएगा यूनिट इसका nine hundred centimetre cube per second. Very easy question था मेरे हिसाब से। अब आपको समझ आने लगा होगा धीरे धीरे भी इसने कहा क्या है, किस तरीके से हमारे क्वेश्चन है, तो क्लियर हो गया ये। फिर भी कोई डाउट रहता है तो आपको ऑप्शन है दोस्तों, आप हमें क्या करिए कमेंट बॉक्स में डाल दीजिएगा, हम उसको रिप्लाई कर देंगे। अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर जो फाइव है हमारे लिए वो क्या दे रखा है इसने, इसने कहा कि a stone is dropped in a quiet lake, एक पत्थर को एक लेक के अंदर डाला जाता है, एक झील के अंदर हम एक पत्थर फेंक देते हैं। Waves forms in the circles, जो वेव्स हैं वो क्या करेंगी, सर्कल बनाएंगी, ठीक है। तो वो भी आपको बताने वाला हूँ, तब तक एक बार सुन लीजिए आप इसको। The moves in the circle at a speed of five centimetre per second. हाँ सर यहाँ तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा क्या मूव कर रहा है, वेव्स मूव कर रही हैं, क्वेश्चन में उसने क्या कहा है, लेक कहा है, तो यहाँ तो हमें समझ नहीं आ रहा। तो ऐसी सिचुएशन में स्टेटमेंट को थोड़ा सा रिलैक्स होके पढ़िए, आपको कोई समस्या नहीं आएगी।
At an instant when the radius of the circular wave, देखिए आगे ना क्या कहा, एट एन इंस्टेंट कि जब कोई भी एक समय के वो पल, उस समय जब उस सर्कल कल वेव की कितनी हो, 8 सेंटीमीटर हो, तो how fast the enclosed area in is increasing. अब सुनिए इसने क्या कहा, मान लीजिए मेरे पास क्या है, कोई भी एक लेक है, शांत लेक है, आपने देखा है पानी जब ठहरा हो और उसके अंदर जैसे ही हम पत्थर डालेंगे तो ऐसे वेव्स निकलेंगी आपकी, आपने देखा होगा सर्कुलर वेव्स निकलती हैं बेटा, वो सर्कुलर वेव्स ऐसे बढ़ती जाती हैं, आगे से आगे क्या करती जाती हैं, बढ़ती जाती हैं। तो ये इसने कहना चाहा है कि एक स्टोन को जैसे ही आपने क्या किया, यहाँ पे एक स्टोन को डाला, स्टोन को डालते ही ये सर्कुलर है दोस्तों, ठीक है, तो सर्कुलर स्टोन को जैसे ही डाला तो जो पानी के अंदर ऐसे वेव्स निकलेंगी वो सर्कुलर वेव होंगी। कैसी होंगी, सर्कुलर। ये इसने बोल भी दिया है, वो हमारा अब विवाद का विषय नहीं रह गया है कि सर सर्कुलर नहीं होती या जो भी, ठीक है। तो सर्कुलर वेव निकलेगी। तो अब हमें इस क्वेश्चन का थोड़ा सा तरीका या आइडिया हमें समझ आना चाहिए। तो इसने क्या कहा, एक बार स्टेटमेंट को फिर से रीड करिए। इसने कहा स्टोन को ड्रॉप किया आपने किसमें, क्वाइट लेक में, एक शांत झील में, तो वेव्स जो है वो मूव करेंगी किसमें, सर्कल में जाएंगी at a speed of 5 centimetre. अब कौन कौन बढ़ रहा है, 5 सेंटीमीटर। एक बार इसकी यूनिट देखिए जरा, आपको थोड़ा सा समझ भी आ जाएगा। इसने कहा 5 सेंटीमीटर पर सेकंड, यानी यहाँ ये एरिया तो है नहीं, ना ही ये Volume है। अगर एरिया होता तो यहाँ होता सेंटीमीटर स्क्वायर, Volume होता तो यहाँ होता सेंटीमीटर क्यूब। तो यहाँ पे ये क्या है आपके पास में, रेडियस। क्या है, रेडियस है। क्योंकि अगर इसने सर्कुलर का जिक्र कहा है तो दोस्तों कौन चेंज हो रहा है आपका, रेडियस चेंज हो रहा है। तो रेडियस अगर चेंज हो रहा है तो आप वही सीधा आपका लिख दीजिए ए टी क्या आपका कौन चेंज हो रहा है, D R by D T. आपको पता है रेडियस किसके विद रिस्पेक्ट चेंज होती है, टाइम के विद रिस्पेक्ट। क्लियर हुआ इतना दिया क्या है उसने। अब देखिए इसने पूछा यह है कि at the instant when the radius of the circle wave is 8 centimetre, जब सर्कुलर जो वेव है ना उसकी लेंथ कितनी हो जाए, 8 सेंटीमीटर हो जाए, यानी जब आपके पास में when r is equal to 8 centimetre, जब इसकी रेडियस कितनी हो, 8 सेंटीमीटर हो, तो बताइए how fast the enclosed area, area किस रेट से इंक्रीज कर रहा है। तो आप यहाँ पे लिख लीजिए area of circle, area of circle, area of circle क्या होता है दोस्तों आपके पास में, पाई आर स्क्वायर. कितना होता है, पाई आर स्क्वायर, ठीक है। तो ए एरिया को हम छोटा नाम दे दिया, जैसे ए दे दिया, तो ये क्या आ जाएगा आपके पास में, एरिया ए किसके बराबर आएगा, पाई आर स्क्वायर. अब आपको क्या करना है, एरिया का डेरिवेटिव करना है बेटा जी किसके विद रिस्पेक्ट, टी के।
कितना आएगा आपका, टू आगे आ जाएगा, तो ये आ जाएगा टू पाई आर। ये तो आपको अब याद ही हो जाना चाहिए, ठीक है। तो टू पाई आर और आर का डेरिवेटिव किसके विद रिस्पेक्ट आपका, टी के विद रिस्पेक्ट हो जाएगा। क्लियर हो गया। अब यहाँ पे क्या करना है, आपको सारे की सारी स्टेटमेंट दे रखी है उसने, D R by D T दे रखी है, तो इसको इक्वेशन नंबर क्या कर दीजिए, वन दे रखी। अच्छा, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन ना लिखना है तो आप लिख दीजिए दोस्तों, गिवन वर्ड भी यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे अगर आप लिखने की इसकी तरीका देखें तो, ठीक है। तो अब आप क्या करिए, यहाँ पे इसकी वैल्यू रख दीजिए two pi R into R, D R by D T कितना दे रखा है आपको, पाँच दे रखा है, तो कितना आ जाएगा दोस्तों, पाँच दूनी दस पाई, सॉरी दस पाई आर सेंटीमीटर पर सेकेंड क्या आ जाएगा, सॉरी अभी यूनिट तो हमें लगानी ही नहीं है क्योंकि और एरिया था तो सेंटीमीटर आने का जवाब ही, सवाल ही नहीं बनता। अब इसने कहा है कि when when radius when radius कितनी है आपके पास में, जब उसकी रेडियस कितनी है एट सेंटीमीटर है, रेडियस कितनी है आपके पास में एट सेंटीमीटर है, तो इसके अंदर आप क्या करिए, आर का वैल्यू पुट कर दीजिए कितना, एट सेंटीमीटर, तो D A by D T कितना निकल के आएगा उस समय, तो आप जस्ट यहाँ पे क्या कर दीजिए, वैल्यू पुट कर दीजिए टेन पाई आर में, टेन पाई आर में आप पुट करेंगे तो दोस्तों कितना आ जाएगा, ten pi into R, R का वैल्यू हमने एट किया है, तो ये आ जाएगा दोस्तों आपके पास में एट्टी पाई, ठीक है। यहाँ पे पाई की वैल्यू रखने की आपको ज़रूरत नहीं है। अगर ये एरिया है दोस्तों तो एरिया क्या होता है आपका, सेंटीमीटर स्क्वायर, और किसके विद रिस्पेक्ट कर रहे हैं, टी के, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा पर सेकंड, यानी बाई में क्या आएगा आपका सेकंड आएगा, एस आएगा, क्योंकि टाइम की यूनिट क्या होती है आपको पता है, सेकंड होती है। तो उम्मीद है दोस्तों ये क्वेश्चन आपको समझ आ गया होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए आपको क्या दे रखा है दोस्तों इसने, सिक्स क्वेश्चन नंबर जो सिक्स है उसने इसने कहा कि the radius of circle is increasing at the rate of, क्या इंक्रीज हो रहा है, रेडियस इंक्रीज हो रहा है आपका, किसके विद रिस्पेक्ट बोला नहीं है उसने, लेकिन यूनिट दे रखी है हम वहाँ से पहचान जाएंगे। अ, वैसे भी रेडियस तो आपको पता है किसके विद रिस्पेक्ट चेंज होना चाहिए, टाइम के विद रिस्पेक्ट। तो 0.7 सेंटीमीटर पर सेकंड के हिसाब से क्या चेंज हो रही है आपकी, रेडियस इंक्रीज हो रही है, यानी बढ़ रही है। इससे कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है। अगर कोई चीज़ घटती है तो उसके आगे माइनस का, किसी का रेट घटता है दोस्तों तो ध्यान रखिएगा उसके आगे माइनस का साइन आएगा। अगर उसने इंक्रीज कहा है तो वहाँ पे किसका साइन आएगा, प्लस का, क्योंकि इसने अभी तक प्लस का कहा है, इंक्रीज ही हो रहा है हमारा अब तक जो हमने क्वेश्चन किए हैं। तो यहाँ पे तो मेरे हिसाब से आपको कोई डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है। 0.7 सेंटीमीटर के हिसाब से इसने कहा है तो चलो ठीक है, 0.7 सेंटीमीटर इसका रेडियस चेंज हो रहा है। क्या दिया इसने, अब गिवन क्या है आपको लिख लीजिए, क्वेश्चन नंबर जो सिक्स है आपका बिल्कुल ईजी है, मेरे हिसाब से बहुत से बच्चों को तो समझ भी आ गया होगा, ठीक है। गिवन क्या है, इसने कहा है रेडियस चेंज हो रही है किस हिसाब से, zero point five, zero point, sorry, zero point seven centimetre, zero point seven centimetre पर सेकंड के हिसाब से, सेंटीमीटर पर सेकंड के हिसाब से। कौन चेंज हो रहा था, रेडियस हो रहा था, यानी डी आर बाई क्या लिख देंगे आप लोग यहाँ पे, डी टी। इसको आप अपनी सहूलियत के लिए, अपनी इजीनेस के लिए आप क्या कर सकते हो, इसको नाम दे सकते हो इक्वेशन नंबर वन। अब पूछ रहे हैं what is the rate of increase of circumference. यहाँ पे इसने सर्कल का क्या कह दिया, सरकमफ्रेंस किस हिसाब से चेंज हो रहा है ये पूछ लिया, तो थोड़ा सा फर्क आएगा क्वेश्चन में, ज़्यादा नहीं आएगा। आपको पता है सरकमफ्रेंस का फार्मूला पता होना चाहिए, सरकमफ्रेंस ऑफ सर्कल, ठीक है। सरकमफ्रेंस ऑफ सर्कल कितना होता है दोस्तों आपके पास में, टू पाई आर. कितना होता है, टू पाई आर. इसको नाम दे दीजिए आप सी, तो वो क्या है आपके पास में टू पाई आर आएगा। अब देखिए सी का किसके विद रिस्पेक्ट डेरिवेटिव करेंगे दोस्तों, टी। इसने कुछ भी नहीं बोला है तो किसके विद रिस्पेक्ट करेंगे, टी के। तो डी सी यानी सी का डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू कितना निकल के आ जाएगा, टू सॉरी पाई आर है, तो ये कितना आ गया दोस्तों आपके पास में टू पाई। कितना आ गया आपके पास में टू पाई, ठीक है। आर का कितना हो गया दोस्तों, वन हो गया, और आर का सॉरी आर का डेरिवेटिव वन और आर का फिर से किसके विद रिस्पेक्ट करना है, टी के, तो यहाँ सिंपली डायरेक्ट आर का करेंगे तो कितना आ जाएगा आपके पास में D R by D T, ठीक है। तो two pi into D R by D T, तो इसमें ये वैल्यू रख दीजिए आप, वही अंग्रेजी की एक छोटी सी लाइन दोस्तों, ज़्यादा इसमें ताम जाम लिखने की ज़रूरत नहीं है आपको। फ्रॉम वन, तो आप क्या कर देंगे, इसकी D C by D T की वैल्यू निकालेंगे तो वो निकल के आ जाएगी आपके पास में zero two pi into zero point seven, कितना कर दीजिए जीरो पॉइंट सेवन, तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा आपके पास वन पॉइंट फोर पाई, कितना आ जाएगा वन पॉइंट फोर पाई आपका आ गया है, ठीक है। तो इसने क्या पूछा है हमसे, बाकी इसने जो भी चीज़ पूछी होगी वो भी निकाल देंगे। अच्छा, यहाँ पे आप एक मेरे से सवाल पूछ सकते हैं, सरकमफ्रेंस है बेटा, सरकमफ्रेंस सेंटीमीटर में होती है, एरिया सेंटीमीटर स्क्वायर में होगा, वॉल्यूम सेंटीमीटर क्यूब में होगी। सरकमफ्रेंस क्या होती है पर सेंटीमीटर, किसके विद रिस्पेक्ट डेरिवेटिव क्या है, टी के, तो इसका क्या आ जाएगा बाय में एस, यानी पर सेकंड लगा देंगे उसके आगे हम लोग, ठीक है। तो अब क्या हुआ है, इसी को लिखने के लिए 1.4 पाई सेंटीमीटर पर सेकंड। अब आप पूछोगे सर यहाँ पे इसने वो नहीं कहा जैसे हम रखते थे कि जैसे एज लेंथ इतनी दे रखी है या व्हेन रेडियस इतना हो, तो बेटा यहाँ पे रेडियस की पहली बात तो नौबत आई नहीं है भाई, रेडियस की वैल्यू हमें रखनी पड़े, और फिर भी वो कह देता भी इसकी रेडियस किस हिसाब से मतलब रेडियस इतनी है। मान लो सपोज कर लो इसने बोल दिया होता कि व्हेन इसकी रेडियस कितनी हो, ठीक है, दस सेंटीमीटर हो तो क्या होगा। तो बेटा जी यहाँ पे आर रखने की कोई जगह ही नहीं है, आर की वैल्यू हम रखेंगे कहाँ, फिर भी हमारा आंसर क्या रहने वाला था, सेम रहने वाला था।
अब चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवन आ गया है आपके पास में। क्या दिया इसने, इसने कहा दोस्तों the length x of the rectangle is increasing. इसने कहा कि कोई भी जो रेक्टेंगल है उसकी जो लेंथ है ना एक्स, उसका नाम भी दिया इसने क्या एक्स, वो डिक्रीज हो रही है। क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है। किस रेट से दोस्तों, पाँच सेंटीमीटर पर सेकंड के हिसाब से कोई भी एक रेक्टेंगल है उसकी लेंथ कम हो रही है, तो उसका एरिया वगैरह भी क्या होगा, डिक्रीज होगा। कम हो रही है, डिक्रीज हो रही है, तो उसके साथ क्या इसका साइन आना चाहिए आपका, माइनस का। जब लिखूंगा तो और भी ज़्यादा क्लियर होगा। देखिए तो इसने कहा length of the rectangle is decreasing at the rate of five centimetre per minute, per minute कहा है इसने, यूनिट का ध्यान देना है आपने, ठीक है। And y is increasing and the breadth क्या है, विड्थ या विड्थ कहा इसने, विड्थ यानी उसकी जो चौड़ाई है वो क्या है आपकी, वाई जो है वो इंक्रीज हो रही है आपकी किस रेट से, चार सेंटीमीटर पर मिनट के हिसाब से वो इंक्रीज हो रही है। ये अब आपसे क्या पूछना चाहता है, देखो कहता when x is equal to eight centimetre and y is equal to six centimetre, find the rates of the change of, पहला पार्ट उसका पूछा इसने पेरीमीटर किस हिसाब से चेंज हो रहा है, दूसरा इसने पूछा है हमसे एरिया ऑफ द रेक्टेंगल। तो बेटा ज़्यादा मुश्किल नहीं है। अब गिवन क्या है हमें, गिवन क्या है, ठीक है, तो गिवन हमें क्या है, एक तो लेंथ दी है, क्या दी है, लेंथ दी है, किस चीज़ की दी है, रेक्टेंगल की, तो लिख दीजिए लेंथ ऑफ रेक्टेंगल कितनी दे दी आपको, एक्स दे दी, कितनी दे दी, एक्स दे दी, ठीक है। और दूसरी चीज़ क्या दी है आपको, ब्रेथ या विड्थ कहा है इसने, तो मैं इसी का वर्ड यूज़ कर लेता हूँ, विड्थ, ठीक है, विड्थ दी है आपको वाई, ठीक है, मीटर या सेंटीमीटर बोला है क्या इसने, ठीक है, नहीं बोला है तो हम इस क्वेश्चन की स्टेटमेंट के हिसाब से वो चुरा लेंगे, इसकी यूनिट क्या है, जैसे, अ, सेंटीमीटर चेंज हो रही है इस हिसाब से, तो यहाँ पे यानी ये क्या है आपके पास में एक्स सेंटीमीटर है, ये क्या है आपके पास में वाई सेंटीमीटर है। अब according to the question A T क्या लिख दिया है मैंने, क्वेश्चन में क्या दे रखा है, इसने कहा है D x by D T, यानी लेंथ में चेंज आ रहा है। लेंथ क्या है रेक्टेंगल की, एक्स है, एक्स में चेंज आ रहा है, यानी आपको दिया है D A by D T. दूसरा इसने एक और भी दिया है कि ब्रेथ है उसमें भी चेंज हो रहा है D Y by D T. तो अब आप क्या काम करिए बेटा, इसने कहा कि लेंथ है वो डिक्रीज हो रही है, क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है, किस हिसाब से, फाइव सेंटीमीटर पर मिनट के हिसाब से, पर मिनट के हिसाब से वो चेंज हो रही है, डिक्रीज हो रही है, डिक्रीज हो रही है तो प्लीज़ इसके आगे किस चीज़ का साइन लगा दीजिए, माइनस का साइन लगा दीजिए। और इसकी जो ल-, अ, विड्थ है वो किस हिसाब से चेंज हो रही है, फोर, अ, सेंटीमीटर पर मिनट के हिसाब से क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है। आपसे ये क्या क्या चाहता है सुनिए, एक तो ये चाहता है आपसे जो पार्ट वन है, पार्ट वन है, पार्ट वन इसमें ये पूछना चाह रहा है पेरीमीटर ऑफ सर्कल, ये जो सॉरी रेक्टेंगल है ये किस हिसाब से चेंज हो रहा है, यानी आपसे ये चाहता है डी पी बाय में डी टी, यानी आपसे सबसे पहली चीज़ तो ये चाहता है कि इसका पेरीमीटर किस हिसाब से चेंज हो रहा है। तो हम सबसे पहले पेरीमीटर रखेंगे। Perimeter of circle sorry rectangle क्या होता है बेटा आपका पेरीमीटर, ठीक है, स्पेलिंग वगैरह मेरी गलत हो तो थोड़ा सा माफ़ कर देना भाई, पेरीमीटर, ठीक है, पेरीमीटर कितना होता है आपका, जब रेक्टेंगल का पेरीमीटर देखते हैं तो रेक्टेंगल का पेरीमीटर होता है टू इंटू एल प्लस में बी, लेंथ इंटू ब्रेथ होता है। लेकिन फिलहाल हमें लेंथ कितनी दे रखी है बेटा जी, जो जर्नली होता तो एल और बी होता, लेकिन एल और बी की बजाय यहाँ पे क्या आएगा आपका एक्स प्लस में क्या आएगा आपका वाई आएगा। बोलिए कोई दिक्कत है तो ठीक है। एल प्लस बी आना था, लेंथ की जगह एक्स है, ब्रेथ की जगह क्या है वाई है। अब आप क्या कीजिए, वही हम जो अब तक करते हैं, इसको नाम दे दीजिए छोटा सा, क्या करेंगे पी नाम दे दिया पेरीमीटर को, तो कितना आएगा टू इंटू एक्स प्लस में वाई जो है, इसको छेड़ने की भी ज़रूरत नहीं है, ऐसा पड़ा रहने दीजिए। अब आपने करना क्या है, आप निकालिए डी पी, क्या डी पी बाई में डी टी, क्योंकि क्या निकालना है हमें पेरीमीटर का रेट ऑफ चेंज निकालना है, तो आप निकाल दीजिए D P by D T. तो टू को आप कांस्टेंट रखिए ऐसे ही, एक्स का डेरिवेटिव करेंगे किसके विद रिस्पेक्ट टी के, तो कितना आएगा आपका डी एक्स बाई में डी टी, ठीक है। और जब y का डेरिवेटिव करेंगे तो कितना आ जाएगा y बाई में डी टी, ठीक है, क्योंकि x और y लेंथ और ब्रेथ है, तो मैंने बताया था लेंथ किस पे डिपेंड करेगी आपका डायरेक्टली टाइम पे, और ब्रेथ भी किस पे डिपेंड करेगी टाइम पे। अगर एरिया होता ना तो वो किस पे डिपेंड करता, पहले लेंथ पे भी करता और ब्रेथ पे भी करता, ठीक है। लेकिन यहाँ सिचुएशन ऐसी नहीं बनी है हमारे पास, ठीक है। तो चलिए इसकी वैल्यू रख दीजिए आप डायरेक्टली, वो कितनी आ जाएगी आपकी two into D x by में डी टी कितना है आपके पास में माइनस फाइव। यहाँ यूनिट लिखने की ज़रूरत नहीं होती है दोस्तों जब हम वैल्यू रखते हैं, और ये कितना है आपके पास में प्लस में फोर, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा सोल्व कर लीजिए, कितना आएगा आपके पास में टू इंटू माइनस का फाइव प्लस का फोर यानी माइनस का वन, माइनस का टू आया है, सेंटीमीटर लगा देंगे, पर मिनट क्या हो जाएगा आपका चेंज हो जाएगा। इसमें क्या है पेरीमीटर क्या है डिक्रीज होगा, पेरीमीटर क्या होगा डिक्रीज होगा, माइनस का साइन आया है। आप कहोगे कि सर माइनस का साइन आया, माइनस का साइन इस वजह से आया बेटा, माइनस साइन ये शो करता है कि जो एरिया पेरीमीटर में जो चेंज है वो नेगेटिव है, यानी उसका जो पेरीमीटर है वो घट गया है, ठीक है। अब इसी का दूसरा पार्ट देखिए, इसने दूसरा पूछा है कि इसका आपके पास में जो एरिया है वो किस हिसाब से चेंज होगा। तो एरिया देखिए बी पार्ट अगर इसी क्वेश्चन का हम करें तो एरिया ऑफ रेक्टेंगल क्या होता है हमारे पास, ठीक है, एरिया ऑफ रेक्टेंगल क्या होता है हमारे पास, लेंथ इंटू ब्रेथ होता है। क्या होता है, लेंथ इंटू क्या होता है, ब्रेथ होता है, आपको याद होगा दोस्तों। तो एरिया को मैं शॉर्ट में नाम क्या दे देता हूँ, लेंथ की जगह एक्स है और ब्रेथ की जगह क्या है, वाई है। तो एरिया को छोटा नाम दिया ए, इसकी जगह आ जाएगा A is equal to X Y. अब आपने एरिया का डेरिवेटिव करना है किसके विद रिस्पेक्ट बेटा जी, टी के विद रिस्पेक्ट करना है, क्योंकि अगर उसने लेंथ ब्रेथ कुछ भी बोला नहीं है तो हम ऐसे ही करेंगे। तो करिए क्या आएगा आपके पास में, अब u इंटू we लगाना पड़ेगा बेटा, x भी मल्टीप्लाई में है और y भी है, तो पहले x को एज इट इज रखा, y का डेरिवेटिव कर दिया, कितना आएगा dy by D T आएगा, प्लस में y को एज इट इज रख दूंगा, x का डेरिवेटिव करेंगे कितना आ जाएगा डी एक्स बाई में डी टी। इनकी वैल्यू आप जो भी हमें चाहिएगी वो वहाँ से हम उठा के क्या कर देंगे, पहले तो वैल्यू रख देंगे, d x as it is रखिए, ठीक है, y का dy by D T का वैल्यू कितना है आपके पास में फोर सेंटीमीटर है, तो इसके साथ क्या लगा दीजिए फोर, यहाँ पे प्लस इंटू वाई, वाई का value y as it is पड़ा रहने दीजिए, d x by D T दे रखा है आपको कितना माइनस का फाइव, तो माइनस का फाइव रख दीजिए, कितना आ जाएगा ये आपके पास में फोर एक्स माइनस का फाइव वाई, ये क्या आ गया है आपके पास में डी ए बाई में डी टी, कितना आ गया डी ए बाई में डी टी। अब यहाँ पे इसके साथ में डेरिवेटिव करने के बाद में भी क्या आ रहा है, एक्स और वाई आ रहा है, तो एक्स और वाई की वैल्यू हमें क्वेश्चन में उसे देनी चाहिए, वो दे रखी है उसने, क्या क्या दी है देख लीजिए। जब x बराबर कितना है एट सेंटीमीटर, x कितना है देखो इसने बोला भी है व्हेन x कितना हो आपका एट सेंटीमीटर एंड y कितना हो आपके पास में सिक्स सेंटीमीटर, ठीक है, तो इसके अंदर पुट कर दीजिए, तो d A by D T का वैल्यू कितना आएगा आपके पास में एट, सॉरी एक्स है फोर इंटू इसके अंदर रख रहे हैं फोर इंटू एक्स का वैल्यू एट है प्लस माइनस का साइन है, सॉरी माइनस का साइन फाइव इंटू वाई, वाई का वैल्यू कितना है सिक्स है, तो ये कितना आ जाएगा फोर एट जा थर्टी टू, ठीक है, चार या अठे बत्तीस माइनस पाँच छः के तीस यानी फाइव सिक्स जा थर्टी, ये कितना आ गया है आपके पास में टू आ गया है, ठीक है, टू सेंटीमीटर। अब क्या आएगा ये टू सेंटीमीटर स्क्वायर, एरिया है तो क्या आएगा स्क्वायर, टाइम की यूनिट इसने क्वेश्चन में क्या दी हुई है हमें मिनट दी हुई है, तो ये इसका क्या आ गया है आपके पास में आंसर आ गया है, ठीक है। एरिया तो पॉजिटिव है लेकिन पेरीमीटर उसका क्या कर रहा है फिर भी घट रहा है। मेरे हिसाब से आपको ये क्वेश्चन समझ आ गया होगा। तो यहाँ इसको ऐसे भी लिख सकता है दो सेंटीमीटर पर मिनट डिक्रीजिंग और वहाँ पे इंक्रीजिंग लिख सकता है, तो उससे भी आपको कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए।
तो दोस्तों कैसी लगी आपको आज की हमारी ये वीडियो हो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, लाइक करना ज़रूर बनता है। देखिए आप एजुकेशनल वीडियो जब देखते हैं तो पहले ही बात हम जैसे एजुकेशनल एजुकेटर को यानी जो पढ़ाई वाली वीडियो बनाते हैं उनको लाइक्स वगैरह तो वैसे ही नहीं मिलते, तो कम से कम कोशिश किया कीजिए यार लाइक वगैरह कर दीजिए कीजिए, कमेंट भी कर दीजिए। टीचर को क्या होता है एक एनर्जी बूस्ट मिलता है। मैं आपको बताता हूँ कि जब हम आप लोगों के कमेंट देखते हैं तो हम लोग मजबूर हो जाते हैं अच्छी अच्छी वीडियो बनाने के लिए। तो उम्मीद है आप लोग समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। चलिए दोस्तों नमस्कार, जय हिंद।